हेलो फ्रेंज, मैं आनामिका, मेरी कीचिन में आप से भी का श्वागत है आज मैं तहीं पूरे चाड़ की रेश्पी ने कराई हूँ इसे हम लोग अच्छिन कुछ भी खाते हैं, और रेश्पी आप घर पे बनेगी और शेम प्रोशेश से हम बना के आपको दिखाएंगे, जो खाने में बहुत ही चरपटी होगी तो इसे आप भी जूर अपने घर पे बनाएज़ेगा और तेरे सेलर को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कॉमेंट करना मत बोलिए तो चलिए हम इसे प्रफट बनाना शुरू करते हैं दही पूरी बनाने के लिए हमने पूरी लिया है, ये पूरी हमने बजार से ममवा रखा है मूं को हमने फुला के प्रेशर कूकर में हमने बॉयल कर लिया है नमक डाल के एक बड़ा आलू को हमने बॉयल करके पील करके उसको तोड़ लिया है एक कटोड़ी गाढ़ी दही में हम सकर और नमक डाल के अच्छे से फेंट लिये हैं एक छोटा प्यास को हमने बारीक बारीक काट रखा है हरे धनिया पत्ते की और पुदीना की हमने चटनी पीस रखी है चाट मशाला हम डालेंगे इम्डी की चटनी हमने लिया है फ्रेस धनिया पत्ता को हमने बारीक बारीक काट रखा है बेशन वाली शेव लिया है श्वाद की अनुशार हम नमक, काला नमक और लाल मिर्च पॉडर यूज करेंगे तो चलिए हम फटा फट दही पूरी बनाते हैं सबसे पहले हम एक बॉल में मूं को डाल लेंगे और उसमें हम ये आलू डाल लेंगे साथ में हम प्याल डाल लेंगे और इसे हम एक अच्छा सा मिक्चर बना लेंगे जिसे हम पूरी में भड़ेंगे अब हम इसमें चुट की भर नमक ऐसे छी रख लेंगे ज्यादा नमक नहीं डालना है क्योंकि सभी चटनियों में भी नमक होता है तो हम अंदाज से ही नमक डालेंगे और इसे अच्छे से mix कर लेंगे अब हम इस mixer को हटा के और एक plate लेंगे इसमें हम पूरियां तोर के सजाएंगे तो हमने पूरियों को लेना हैं और बीच से ऐसे तोर लेना है क्योंकि इसमें हम आलू भढ़ेंगे दही भड़ेंगे तो अच्छे से 20 वाले portion को तोड़ना है, अब ध्यान से देखिए, तो सबसे पहले हम पूरी सजार लेते हैं, हमने सभी पूरियों को अच्छे से आलो और मुंग से भड़ लिया है, अब हम इस पे हलका हलका नमक स्प्रिंकल करेंगे, तो यहां पे हम एक च क्योंकि हमारी सभी चटनियों में नमक होता है, अब हम इसके उपर से डालेंगे मीठी चटनी, तो यहां पे हमने मीठी चटनी ले रखा है, आधा आधा चम्मज हम मीठी चटनी डाल लेंगे, आप अपने पसंद के अनुशार थोड़ा जादा कम कर सकते हैं, मीठी चटनी पूरी की रेश्पी हमारे सेनल पे है, आप देख सकते हैं, अब हम दालेंगे इसमें हरी चटनी, तो यह हमने हरा धनिया और पूरीना का चटनी जो बनाया था, और चटनी है, अब हम इसमें दही डालेंगे, यह दही पूरी है, तो यहां पे हम भरपूर मात्रा में इसमें दही डालेंगे, अब देख सकते हैं, ये दही पूरी देखने में कितनी सुन्दर लग रही है, खाने में तो टेश्टी लगेगी ही लगेगी, अब हम उपर से डालेंगे चाट मशाला, सभी पूरियों पे हम एक चुटकी चाट मशाला डालेंगे, उपर से डालेंगे हम लाल मिर्च पॉडर, अकर आपको ज़्यादा तीखा काड़, खाना पसंद है तो ज़्यादा डालें, कम खाना पसंद है तो थोड़ा सा कम डालेंगे, पर ये देखने में बहुत सुन्दर लगता है, उपर से हम डालेंगे ब्लैक शॉल्ट, तो ये हम चुटकी चुटकी डालेंगे, हमें ज्यादा नमक नहीं डालना है, फाइनल हम डालेंगे इस पे दनियापत्ता, इसे हमने द्भो के बारिक बारिक काट रखा है, और दही पूरी की गार्णेसिक सेर से ना हो, तो फिर वो अधूरी लगती है, तो यहां पर हम इसके उपर भीर सारा रेशन का शेव डालेंगे, और फाइनली हम थोड़ा थोड़ा दही इस पे डाल देंगे, जिससे की दिखने में लगे कि अपनी ये दही पूरी है, तो फ्रेंच आपने देख लिया, दही पूरी बना कितना आशान है, और खाने में तो ये चटपटी होती ही है, तो इस रेश्पी को आप भी अपने घर पे जुरू ट्राइब कीजिए, अर्से लगे तो मेरे सेनल को लाइक कीजिए, शब्स्क्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कॉमेंट करना पत्त होईए, भीर में आवाल, कितने तो मेरे से जड़ एंपने उढ कीजिए, कि अले में एवाल, तो में एवाल, शेवाल, और खाने आवे जाय कीजिए, शेशे निजिए करना झाल.